तो hey guys welcome back in our new video. तो आई होप कि आप सभी लोग स्वस्थ, मस्त और फर्स्ट क्लास होंगे और आगे भी जो है ऐसे रहेंगे। तो आज की वीडियो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको जो दिवाली कार्निवल इवेंट आने वाला है उसके अंदर कौन-कौन से बंडल आपको देखने को मिलेंगे उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे आने वाले एक न्यू मोको स्टोर इवेंट के बारे में, गोल्डन सेट के इवेंट के बारे में। इसके अलावा दोस्तों आपने कमेंट में इमोट पार्टी के रिगार्डिंग क्वेश्चन किया हुआ था और भी यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन किए हुए थे, उसका रिप्लाई आपको मिलेगा। और भी कुछ छोटे-मोटे इवेंट आने वाले हैं, Tonight update के बारे में बात करेंगे। तो आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फटाफट इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे एम वन एट सेवन थ्री के लिए एक न्यू मोको स्टोर निकल के आ रहा है, क्योंकि ये जो गन स्किन है हमारे गेम की फर्स्ट लेजेंडरी गन स्किन है। इससे पहले शायद M M one eight seven three की कोई लेजेंडरी गन स्किन नहीं आ रखी है और इसके एट्रीब्यूट्स भी ज़बरदस्त हैं। यहाँ पे आपको डबल रिलोड स्पीड और मूवमेंट स्पीड जो है प्लस मिलती है। तो आपको पता ही होगा कि ये जो गन है इसमें रिलोड काफ़ी लेट में होता है और इसका मूवमेंट भी काफ़ी कम है। तो अगर आप इस स्किन को निकाल लोगे तो आपको दोनों चीज़ों में जो है फ़ायदा होने वाला है। बाकी ये स्किन का जो लुक है वो काफ़ी तगड़ा है, लेजेंडरी स्किन बनाई गई है। इसको आप लोग जो है लॉबी वगैरह में भी शो कर सकते हैं। तो इस गन स्किन, स्किन के लिए जो दोस्तों मोको स्टोर निकल के आया हुआ है, तो आने वाले टाइम पे आपको ऐसा ही मोको स्टोर हमारे इंडिया सर्वर के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों इसकी थीम के ऊपर और भी आइटम है जो कि मैं आपको कल दिखा चुका हूँ, जैसे कि अपना यहाँ पे गोल्डन सेट का एक न्यू बंडल जिसका नाम है मैस्टिक ऑरा बंडल। तो इन बंडल्स के लिए भी दोस्तों एक टोकन व्हील का इवेंट निकल के आ रहा है। तो अलग-अलग आइटम के लिए अलग-अलग इवेंट निकल के आ रहे हैं। गन स्किन के लिए मोको स्टोर का इवेंट निकल के आ रहा है और बाकी जो बंडल है और जो अपनी एशिया एट्टी की दूसरी गन स्किन है उसके लिए यहाँ पे जो है टोकन व्हील का इवेंट अपने को देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही जल्द दोस्तों आपको कुछ इस तरीके के इवेंट में ही जो है यहाँ पे सारे आइटम देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपके डायमंड तो बहुत सारे लगने वाले हैं। बाकी दोस्तों जो स्काई डाइव की स्किन है ये आपको फेड व्हील इवेंट में जो है, आ, देखने को मिल जाएगी। तो तीन अलग-अलग इवेंट निकल के आ रहे हैं, तो इसमें से एटलीस्ट दो इवेंट तो आपको इंडिया में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। टोकन व्हील तो कंफर्म है ही है। टोकन व्हील के साथ या तो मोको स्टोर का इवेंट देखने को मिल जाएगा या फिर आपको फेड व्हील का इवेंट देखने को मिल जाएगा। तो इंडिया के लिए जैसी इसकी डेट कंफर्म हो जाएगी तो मैं बता दूंगा। बाकी इसकी जो पॉसिबल डेट है वो इस मंथ के लास्ट वीक तक है, यानी कि 25 सितंबर के बाद ये इवेंट आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं दिवाली विश या कार्निवल विश के बारे में। तो इस इवेंट के अंदर दोस्तों सबसे पहले तो आपको जो ओल्ड वाले गोल्डन सेट के बंडल हैं वो देखने को मिल जाएंगे। साथ ही सामुराई बंडल देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि सामुराई बंडल पहले अभी कुछ दिनों पहले ही आया हुआ है। हाँ, ब्रेक डांसर बंडल आपको यहाँ पे जरूर देखने को मिलेगा क्योंकि ये काफ़ी टाइम से नहीं आ रखा है। बाकी आपको आर्टिक ब्लू जो बंडल है वो भी यहाँ पे हमारे दिवाली विश या दिवाली कार्निवल जो भी इवेंट रहता है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको आर्मर ऑफ रिच बंडल जो है देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों थंडर इलेक्ट्रीफाइड बंडल देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको सिनोबी जो बंडल है, जो मेल और फीमेल दोनों आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो ओल्ड एफ एफ डब्ल्यू एस के बंडल हैं, इसके अलावा दोस्तों आपको जो ग्रिफिन बंडल है वो देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जो ठग बंडल है वो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। और क्वेश्चन आता है कि क्या यहाँ पे अपने को जो वाइट हेयर वाला बंडल है वो देखने को मिलेगा या फिर नहीं, यानी कि पर्पल शेड। तो दोस्तों मुझे लगता है कि पर्पल शेड आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि पर्पल शेड की डिमांड और उसकी हाइप बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो इसीलिए गरेना के पास अच्छा मौका है उसको किसी महंगे इवेंट में देके ज़्यादा पैसे कमाने का। तो मुझे लगता है कि आपको पर्पल सेट किसी अलग से इवेंट में देखने को मिलेगा। हो सकता है आपको टोकन व्हील में देखने को मिल जाए या फिर किसी अलग टाइप के वेब इवेंट में। बाकी जो बंडल आने वाले हैं वो बंडल आपने स्क्रीन के ऊपर देख लिए होंगे। तो ये अलग अलग टाइप के बहुत सारे बंडल हैं जो कि आपको आने वाले अपकमिंग दिवाली कार्निवल इवेंट में देखने को मिलेंगे। तो अभी इसमें कुछ और भी बंडल ऐड होंगे कुछ आने वाले टाइम के ऊपर, तो उनके बारे में जो अपडेट है वो मैं आपको आने वाली वीडियोस के ऊपर बता दूंगा। बाकी ये जो इवेंट है ये आपको अक्टूबर मंथ में देखने को मिलेगा। तो आपके पास अच्छा मौका है, अच्छा टाइम है, आप लोग अभी से जो है अपने डायमंड वगैरह कलेक्ट कर सकते हैं। और इस इवेंट में आपको लगभग पाँच से लेकर छः हज़ार डायमंड चाहिए होंगे, तब जाके आपको यहाँ पे दो चार अच्छे बंडल मिल पाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं आने वाले न्यू ईवो वॉल्ट के बारे में। तो अक्टूबर मंथ का जो ईवो वॉल्ट है वो आपको दो या फिर तीन अक्टूबर को देखने को मिलेगा। तो एम पी फोर्टी और जो वुड पिकर है वो तो सेम रहेंगी, क्योंकि वो एक बार जो है रिपीट होंगी। जो दो नई गन आने वाली हैं उसमें आपको या तो ड्रैगन एके और ड्रैगन एके के साथ साथ आपको जो थॉमसन, ये दो गन स्किन यहाँ पे पॉसिबल निकल के आ रही है नेक्स्ट ईवो वॉल्ट के लिए। एम पी फोर्टी तो पहले से ही अवेलेबल है तो वो रिपीट हो जाएगी। बाकी ड्रैगन एके और साथ ही जो थॉमसन की स्किन है वो यहाँ पे निकल के आ रही है कि आपको नेक्स्ट ईवो वॉल्ट में देखने को मिलेगी। तो अगर आपको ड्रैगन एके निकालनी है तो नेक्स्ट मंथ आप लोग निकाल सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट मंथ ये जो स्किन है वो हमारे गेम में आने वाली है। बाकी जो डेट है वो मैंने आपको बता दी है, शायद दो अक्टूबर या फिर तीन अक्टूबर के दिन हमारा नया ईवो वॉल्ट आने वाला है। अब दोस्तों बात करते हैं Tonight update के बारे में। तो सबसे पहले तो आज रात को हमारा ये वाला जो रिंग इवेंट हमारे गेम में चल रहा है ये खत्म हो जाएगा। लास्ट चांस है आपके पास, अगर आपको अभी भी निकालना है तो निकाल सकते हैं स्पिन मार के, वरना कल ये इवेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। बात करते हैं Tonight update के बारे में। तो देखो बेसिकली भाई अभी तक कोई Tonight update निकल के नहीं आ रखा है, तो कल भी दोस्तों कोई इवेंट नहीं आने वाला है। अगर कोई इवेंट कंफर्म होता है तो मैं WhatsApp CHANNEL के ऊपर डाल दूंगा हमेशा की तरह, लेकिन अभी तक जो है कोई इवेंट कंफर्म नहीं हुआ है। तो इसीलिए दोस्तों आज रात के बाद वैसे आपको कोई नया इवेंट देखने को नहीं मिलेगा।
अपना ए एन नाइन्टी फोर का इवेंट खत्म हो जाएगा, बाकी नया इवेंट कुछ भी नहीं आने वाला है। तो अभी ही अब हमारा अपडेट आया हुआ है, तो इसलिए शायद इवेंट नहीं आ रहे हैं। अभी एक दो दिनों के बाद आपको डेली Tonight update जो है कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं आने वाले दिसंबर बुया पास के रिव्यू के बारे में। तो दिसंबर से हम लोग बुया पास का रिव्यू स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बाद मैं आपको और भी बुया पास के रिव्यू दिखा दूंगा। सबसे पहले दोस्तों आपको फीमेल बंडल देखने को मिलता है, जो कि देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसका डिज़ाइन वगैरह भी काफ़ी अच्छा है। तो मुझे दिसंबर बुया पास में बस एक चीज़ अच्छी लगी, वो है इसका कलर कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे कलरफुल बहुत बनाया गया, मतलब अलग-अलग कलर यूज किए गए हैं, तो इसीलिए थोड़ा यहाँ पे अच्छा लग रहा है। बाकी ओवरऑल बंडल की अगर बात करें तो देखो बंडल थोड़ा हैवी टाइप का लग रहा है। अगर आप गेम में इसको पहन के खेलोगे तो हो सकता है कि आपको उतना कंफर्टेबल फील ना हो खेलने के टाइम, उतना आपको थोड़ा दिक्कत वगैरह हो। बाकी आप देख सकते हैं ऑटो रिक्शा की स्किन आपको देखने को मिल जाती है इस वाले बुया पास के अंदर, जो कि काफ़ी सही लग रही है। Then दोस्तों जो अगला रिवार्ड है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगला रिवार्ड रहने वाला है एक लूट बॉक्स। तो लूट बॉक्स भी काफ़ी ज़बरदस्त बनाया गया है भाई, हम बिल्कुल आत्मा जा रही है इसकी, तो काफ़ी तगड़ा टाइप का ही लग रहा है। Then दोस्तों इसके बाद आपको जो नेक्स्ट रिवार्ड है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा एक सर बोर्ड। तो सर बोर्ड भी ठीक ठाक सा है, ज़्यादा कोई इसमें कुछ खास है नहीं, नॉर्मल सा सर बोर्ड है जो हमको हर बार ही देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों बांद्रा अवतार आप लोग देख सकते हैं, बांद्रा अवतार जो है कुछ इस तरीके का यहाँ पे रहने वाला है। बाकी आपको एक गन स्किन देखने को मिल जाती है जो कि M one nine one seven की गन स्किन है, जिसमें आपको डबल मैगजीन और रेंज जो है वो सिंगल प्लस यहाँ पे मिलती है। Then दोस्तों उसके बाद जो अगला रिवार्ड है वो है यहाँ पे एक लेजेंडरी बैट स्किन। तो ये बैट की स्किन भी दोस्तों आपको इसी बुया पास के अंदर जो है अवेलेबल हो जाएगी। तो अगर आपको ये चाहिए तो ये बुया पास को आपको परचेस करना पड़ेगा। Then दोस्तों जो अगला रिवार्ड है वो है ग्रेनेड स्किन और एक शॉर्ट्स। तो शॉर्ट्स तो आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी ग्रेनेड की जो स्किन है या फिर जो बैकपैक है वो आप देख सकते हैं। बैकपैक दोस्तों बेसिकली कुछ इस तरीके का यहाँ पे रहने वाला है। सो गाइस जो अगला रिवार्ड है वो है अपने ग्रेनेड की स्किन। तो ग्रेनेड की स्किन का भी यहाँ पे जो एनिमेशन है वो काफ़ी अच्छा है। Then दोस्तों आपको यहाँ पे ग्लू वॉल की स्किन भी जो है वो देखने को मिल जाती है। तो ग्लू वॉल की स्किन का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा और काफ़ी यूनिक टाइप का बनाया गया है। बाकी इस बुया पास के अंदर आपको इमोट देखने को नहीं मिलेगा, इमोट के बदले जो ग्लू वॉल स्किन है वो यहाँ पे डाली गई है। बाकी इस बुया पास की जो मेन हाईलाइट है वो है अपना मेल बंडल। तो मेल बंडल देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है, अपर पार्ट तो काफ़ी अच्छा है, बट जो नीचे पार्ट बनाया गया है भाई हॉर्स टाइप का, पता नहीं क्या बना रखा है, तो थोड़ा देखने में तो काफ़ी फनी और काफ़ी अच्छा लग रहा है, यूनिक लग रहा है, बट हो सकता है कि गेम प्ले के टाइम पे आपको उतना कंफर्टेबल ये नहीं लगे। तो जो भी है दोस्तों आप अपने हिसाब से इस बुया पास को जो है रेट दे सकते हैं। मैं इस बुया पास को टेन आउट ऑफ जो है सेवन रेटिंग दूंगा। आपके हिसाब से इसकी रेटिंग क्या रहेगी वो आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना। अब दोस्तों बात करते हैं कुछ कमेंट के रिप्लाई के बारे में। तो एक भाई ने पूछा है कि न्यू इमोट पार्टी कब आएगा। तो देखो भाई मैं आपको ऑलरेडी एक दो बार बता चुका हूँ इमोट पार्टी के बारे में। तो इमोट पार्टी या फिर जो इमोट कैप्सूल का इवेंट है वो आपको दिवाली के टाइम पे देखने को मिलेगा और दिवाली इवेंट अक्टूबर में आने वाला है। तो इसीलिए इमोट पार्टी का जो इवेंट है वो आपको अक्टूबर मंथ में देखने को मिलेगा और वहाँ पे आपको लोल इमोट है और जो अपना पायरेट फ्लैग इमोट है वो सारे देखने को मिल जाएंगे। तो उसकी टेंशन आप लोग जो है मत लो। अगला जो कमेंट है यहाँ पे भाई ने पूछा है कि भाई ब्रेक डांसर बंडल कब आएगा, कौन से इवेंट में आएगा और जर्सी रॉयल कब आएगा। तो देखो भाई ब्रेक डांसर बंडल मैंने आपको पीछे दिखा दिया है। ब्रेक डांसर बंडल आने वाला है अपने दिवाली कार्निवल इवेंट में। बाकी जर्सी रॉयल के बारे में बात करें तो देखो भाई नवंबर में आने वाला है ब्लू लॉक का मेगा कोलैबोरेशन। तो आपको मेगा कोलैबोरेशन के टाइम पे ही जो है जर्सी रॉयल का इवेंट देखने को मिलेगा नवंबर मंथ में। तो अभी लगभग दो महीने बचे हुए हैं, तो अभी काफ़ी टाइम है। अगर आपको चाहिए तो आप लोग जो है डायमंड वगैरह कलेक्ट करना स्टार्ट कर दो। यहाँ पे दोस्तों अगर आपको सस्ते में डायमंड वगैरह चाहिए, मेंबरशिप या फिर ईवो गन के टोकन वगैरह जो भी चाहिए, तो आप लोग एस जी गेम शॉप से जो है टॉपअप वगैरह कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत परेशानी या कोई भी डाउट वगैरह हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लेना। तो आज की दोस्तों इतनी ही वीडियो है। जो भी Tonight update अगर आएगा तो मैं WhatsApp CHANNEL में डाल दूंगा। तो अभी दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें।